हमारे साथ हमारे सहयोगी विकास भदौरिया इस वक्त मौजूद हैं। बीजेपी के खेमे से जुड़ी बड़ी खबर हम तक पहुंचाएंगे। कुल मिलाकर यहां पर नीतीश कुमार की तैयारी, जेडीयू की तैयारी साफ नजर आ रही है कि बीजेपी को कटघरे में खड़ा करते हुए, यह आरोप लगाते हुए कि साहब जेडीयू को तोड़ने की तैयारी बीजेपी की तरफ से की जा रही थी, अपनी अलग राह चुनने की मंशा साफ होती हुई नीतीश कुमार की तरफ से नजर आ रही है। बीजेपी सिर्फ वेट एंड वॉच की स्थिति में है क्या?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, और कोई चारा नहीं बचा है। कल रात से लेकर बल्कि पिछले 3 दिनों से लगातार हम बीजेपी के बड़े नेताओं से लेकर और बिहार के कई नेताओं से, हमारी प्रदेश स्तर के नेताओं से बातचीत हुई। आज भी सुबह मेरी आधा दर्जन नेताओं से बात हुई है और सभी लोग बहुत डाउन फील कर रहे हैं। सबने साफ कह दिया कि अब तो सरकार चली गई है और इस बात का इंतजार हो रहा है कि नीतीश कुमार कब ऐलान कर दें। और जब ये पूछा हमने उनसे,
बड़ी खबर यहां पर विकास भदौरिया दे रहे हैं। विकास भदौरिया, आप ये बता रहे हैं कि बीजेपी ने बिहार में एक तरीके से सत्ता को लेकर अपने हथियार डाल दिए हैं, बीजेपी ने हार मान ली है। और यहां यह जानना आपके लिए बेहद दिलचस्प होगा कि बिहार उत्तर भारत का वो राज्य है जहां आजादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं, लेकिन इन 75 सालों में आज तक बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री नहीं बना है। अब एक सेकंड, मैं शशांक के पास चलूं उससे पहले जरा विकास भदौरिया से इस सवाल का जवाब लेते हैं। जी विकास,
जी हाँ बिल्कुल। देखिए, जो इससे पहले भी जब आपने देखा 2013 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बीजेपी ने अपना पीएम कैंडिडेट चुना था, उस वक्त भी नीतीश कुमार ने ऐलान कर दिया था कि अब वो बीजेपी के साथ नहीं रह सकते और उन्होंने अपने जो बीजेपी कोटे के मंत्री थे उनको बर्खास्त कर दिया। और तब भी बीजेपी की यही स्थिति थी कि अगर आपका पार्टनर ही आपको छोड़ के चला जाए तो आप क्या कर सकते हैं, आप जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। यहाँ पर बिहार के हालात दूसरे राज्यों के।
बड़ी खबर जो विकास भदौरिया दे रहे हैं, बीजेपी ने बिहार में एक तरीके से हार मान ली है। बीजेपी मान चुकी है कि नीतीश कुमार बीजेपी से अपना रास्ता अलग करने वाले हैं, नीतीश कुमार एनडीए छोड़ने वाले हैं, नीतीश कुमार एक बार फिर से पलटी मारने वाले हैं। तेजस्वी यादव के साथ मिलकर महागठबंधन के समर्थन से नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री की अपनी कुर्सी बचा ले जाएंगे, लेकिन साथ ही साथ बीजेपी के साथ वो पूरी तरीके से अपने रिश्ते खत्म कर देंगे। और इस सब के बीच बीजेपी केंद्रीय नेतृत्व ने तो बिहार में हथियार डाल दिए हैं और बिहार बीजेपी में इस वक्त किस तरीके की तस्वीर, सीधे आपको लेकर चलते हैं। मेरे सहयोगी शशांक इस वक्त मौजूद है। शशांक, rjd का खेमा, जेडीयू का खेमा, हर तरफ जोरदार हलचल और आप बीजेपी मुख्यालय बिहार में मौजूद हैं, वहां की तस्वीर दिखाइए जरा।
जी देखिए, हम इस समय पटना में बीजेपी के कार्यालय में है। यहाँ पर पूरी तरह शांति है। जिस तरह जदयू में बैठक हो रही है, rjd में बैठक हो रही है, पटना में बीजेपी कार्यालय में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर पूरी तरह शांति है। पार्टी का एक भी पदाधिकारी इस वक्त पार्टी दफ्तर में नहीं आया है। इस समय तक अमूमन सभी प्रवक्ता, मीडिया प्रभारी, जो विधायक होते थे आते थे, जनता दरबार मंत्रियों का लगता था। आज पूरी तरह सन्नाटा है। और जिस तरह से जो खबरें निकल के आ रही हैं कि बीजेपी अब बैकफुट पे चली गई है, बीजेपी की तरफ से नीतीश को मनाने की कोशिश पूरी तरह की गई। बीजेपी के कुछ बड़े नेता नितिन नवीन, नित्यानंद राय और भी कुछ अन्य नेताओं ने कल मुलाकात की बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से। वहां से भी नीतीश से संपर्क साधा गया, लेकिन बात नहीं बनी। कल शाम में बीजेपी कोटा के कुछ मंत्रियों ने नीतीश से उनके आवास पर जाकर मुलाकात की, नीतीश नहीं माने। और जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि केंद्रीय गृह मंत्री ने भी बात किया था नीतीश कुमार से, लेकिन वहां भी बात बनती नहीं दिख रही है। बीजेपी तमाम प्रयासों के बाद जो है अब बैकफुट पे नजर आ रही है। बस बीजेपी की भी नजर इस बात पर है कि नीतीश क्या निर्णय लेते हैं। बीजेपी बस भगवान भरोसे यहाँ पर है। बीजेपी यहाँ पर हथियार डालती दिख रही है। पार्टी मुख्यालय में जो सन्नाटा है ये भी उसी तरफ इशारा कर रहा है कि बीजेपी अब बैकफुट पे है। बस बीजेपी ये इंतजार कर रही है, वेट एंड वॉच की स्थिति में बीजेपी है कि अब नीतीश क्या निर्णय लेते हैं। महागठबंधन तैयार बैठा है कि नीतीश जैसे ही एनडीए छोड़ेंगे हम नीतीश को समर्थन करेंगे, सीएम बनाएंगे। कांग्रेस ने साफ तौर से कह दिया है कि नीतीश को ही हम लोग सीएम बनाएंगे, तेजस्वी नहीं बनेंगे, वो महागठबंधन में रहेंगे।
जी जी
तो बस बीजेपी वेट एंड वॉच की स्थिति में, बीजेपी अभी ऐसी कोई स्थिति में नहीं है।
बिल्कुल हलचल बढ़ती हुई नजर आ रही है। पटना में बीजेपी दफ्तर की ये तस्वीरें जहां पूरी तरीके से सन्नाटा पसरा हुआ है। बीजेपी बैकफुट पर आ चुकी है। बीजेपी ने कुल मिलाकर हार मान ली है क्योंकि बीजेपी समझ रही है कि उसके पास बिहार में अब कोई विकल्प बचा नहीं है। नीतीश कुमार ने मन बना लिया है, बीजेपी से नीतीश कुमार अलग होंगे।
क्या मजबूरी है मेरी बताइए। मैं अभी आपको बताती हूँ, मैं अभी आपको बताती हूँ कि मैंने।
ओए होए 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 होए, नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शो को पॉज रिपीट कर कर के देख रहे हैं जोगिंदर जी। इनकी तरह आप भी देखें अपनी फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app अपने स्मार्ट टीवी पर।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।